Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं Harvard Step Test के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाली हूँ। दोस्तों, यह Cardiovascular Fitness यानी कार्डियो रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मापता है, के अंतर्गत आता है। दोस्तों, यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स TGT, PGT, KVS, NVS का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का डेली प्रैक्टिस सेट दिया जाता है, उसको आप प्रैक्टिस लगाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक Harvard Step Test के बारे में। दोस्तों, Harvard Step Test को 1943 में ल्यूसिन ब्रोहा ने हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका में के स्टूडेंट पर सबसे पहले प्रयोग किया। सबसे पहले क्वेश्चन तो यही होता है कि Harvard Step Test को किसने बनाया, तो 1943 में ल्यूसिन ब्रोहा ने बनाया। किस पे बनाया? हार्वर्ड विश्वविद्यालय में के स्टूडेंट्स पर सबसे पहले इन्होंने प्रयोग किया इस Harvard Step Test का। प्रारंभ में कॉलेज के लड़कों के लिए इन्होंने बनाया था। दोस्तों, इस Harvard Step Test का पर्पज क्या है, इसका उद्देश्य क्या है? तो यह to major cardio respiratory endurance यानी Cardiovascular Fitness, यह क्या मापने के लिए बनाया गया है? कार्डियो रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस या कहिए Cardiovascular Fitness यानी हृदय फेफड़ों की सहनशीलता या क्षमता को मापने के लिए Harvard Step Test को बनाया गया है। तो दोस्तों, यहाँ पे दो क्वेश्चन हो गया कि Harvard Step Test को किसने बनाया, तो 1943 में ल्यूसिन ब्रोहा ने बनाया। क्या मापता है, किस पर्पज से बनाया गया है, तो कार्डियो रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस, या हिंदी में पूछेगा हृदय फेफड़ों की सहन क्षमता या Cardiovascular Fitness, ऐसे इस तरह से पूछ सकता है। तो दोस्तों, यह किया कैसे जाता है इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, इसमें क्या इक्विपमेंट होता है, उपकरण किस चीज का प्रयोग होता है, तो सबसे पहले इसमें एक बॉक्स का प्रयोग किया जाता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। वो बॉक्स पुरुषों के लिए 20 इंच यानी कि 50 सेंटीमीटर का होता है, महिलाओं के लिए 17 इंच यानी 45 सेंटीमीटर का होता है।
और क्या उपकरण होता है? एक स्टेथोस्कोप होता है जो जिसकी हेल्प से किसी भी व्यक्ति की पल्स को मापते हैं, हार्ट रेट को मापते हैं, ठीक है, हृदय की धड़कन को मापते हैं। स्टेथोस्कोप से क्या मापा जाता है? हार्ट रेट को मापा जाता है, ठीक है। तो इसके हेल्प से किसी भी पर्सन की पल्स को मापते हैं। एक स्टॉप वॉच होता है यानी टाइम देखने के लिए, और एक हेल्पर होता है यानी सहायक, उसको बोलने के लिए अप अप डाउन डाउन बोलेगा वो, और जो करता रहेगा वो अप अप डाउन डाउन उस बेंच पे करेगा, उस बॉक्स पे करेगा, ऊपर और नीचे। अब बात करते हैं कैसे किया जाता है, इसका प्रोसीजर देखते हैं। सबसे पहले कोई भी क्रिया करने से पहले वार्म अप किया जाता है। सबसे पहले वार्म अप करेगा, हल्का फुल्का व्यायाम करेगा, ठीक है। उसके बाद बिना रुके पांच मिनट तक वह बॉक्स पे अप अप डाउन डाउन करेगा, यानी सिट अप सिट डाउन करेगा, ठीक। और एक मिनट में तीस sit up sit sit down करेगा, ठीक है। यानी कुल पांच मिनट तक बिना रुके वो करेगा, और अधिक से कम से कम एक मिनट में तीस सिट अप सिट डाउन करना होगा। उसके बाद पांच मिनट तक वो बेंच पे बॉक्स पे अप अप डाउन डाउन करेगा, अभ्यास करेगा पांच मिनट तक। फिर अभ्यास के तुरंत बाद कर्ता को क्षतिपूर्ति यानी रिकवरी के लिए कुर्सी पर बैठा दिया जाता है या एक जगह बैठा दिया जाता है। फिर रिकवरी यानी आराम के एक मिनट तक या आराम के एक, एक मिनट तक आराम कर लिया, एक मिनट तक उसको कुर्सी पे बैठा दिया जाएगा और एक मिनट तक वह आराम करेगा, रिकवरी फेज में रहेगा। उसके बाद आफ्टर फाइव मिनट बराबर वन मिनट रेस्ट, यानी आफ्टर फाइव मिनट एक्सरसाइज के बाद, अभ्यास के बाद एक मिनट का रेस्ट करेगा। और फिर क्या होगा, रिकवरी के एक मिनट बाद समाप्त होने पर, यानी एक मिनट पांच मिनट अभ्यास किया, उसके बाद एक मिनट तक वह आराम किया यानी रेस्ट लिया, और उसके एक मिनट के तुरंत बाद एक तीस पर, यानी एक मिनट के तुरंत बाद तीस सेकंड तक उसका पल्स काउंट किया जाता है। यानी एक मिनट तक आराम किया, एक मिनट से लेकर एक तीस तक, यानी तीस सेकंड तक उसका पल्स काउंट किया गया। उसके बाद फिर तीस सेकेंड पल्स काउंट किया जाएगा, फिर तीस सेकेंड रेस्ट दिया जाएगा। इसी तरह चलता रहेगा, तीस सेकेंड पल्स काउंट, तीस सेकेंड रेस्ट। तो एक मिनट के अभ्यास के बाद एक से एक तीस तक पल्स काउंट किया गया, फिर तीस सेकेंड रेस्ट दिया जाएगा, यानी एक तीस से दो तक रेस्ट करेगा, फिर दो से दो तीस तक, दो तीस मिनट तक फिर पल्स काउंट किया जाएगा। उसके बाद फिर तीस सेकेंड रेस्ट दिया जाएगा, फिर दो तीस तक रेस्ट करेगा, फिर तीन, दो तीस से तीन तक रेस्ट करेगा, उसके बाद फिर तीन से तीन तीस तक पल्स काउंट किया जाएगा। इस प्रकार तीस सेकेंड रेस्ट, तीस सेकेंड, सेकेंड पल्स काउंट किया जाएगा। उसके बाद इसको काउंट कर लिया जाएगा कि पी वन यानी प-, पहले पल्स काउंट में कितना हार्ट रेट था, दूसरे पल्स काउंट में कितना हार्ट रेट था, तीसरे पल्स काउंट में कितना हार्ट रेट था, इस प्रकार तीन बार हम करेंगे। तो पी वन यानी पल्स काउंट वन बराबर नब्बे, नब्बे हार्ट रेट था। आफ्टर रिकवरी आप यानी आराम के रिकवरी के वन मिनट बाद पल्स काउंट किया गया तीस सेकेंड तक, तो कितना पल्स था उसका? नब्बे, नब्बे बार तीस सेकेंड में हो रहा था। फिर पल्स काउंट टू में आफ्टर रिकवरी आप टू मिनट यानी एक तीस, एक से एक तीस तक पल्स काउंट किया गया, फिर तीस सेकेंड तक रेस्ट, उसके बाद दो मिनट हो गया। आफ्टर रिक-, आफ्टर रिकवरी आप टू मिनट में अस्सी आया, फिर पल्स काउंट थ्री में सत्तर आया आफ्टर रिकवरी आप थ्री मिनट, तीन से तीन तीस तक, ठीक है। फिर ये तो हम निकाल लिए, पल्स काउंट कर लिए। अब इसको फिजिकल एफिशिएंसी इंडेक्स यानी पीईआई सूत्र की गणना की जाती है, जिससे कर्ता का कार्डियो रिस्पिरेटरी इंड्योरेंस मापा जाता है। कैलकुलेशन प्रोसीजर क्या होता है? पी, पीईआई यानी फिजिकल फिटनेस इंडेक्स बराबर होता क्या है? Duration of exercise in seconds गुणे सौ। क्या होता है? Duration of exercise in seconds गुणे सौ upon sum of pulse counts during recovery गुणे टू, यानी कि duration of exercise in second गुणे सौ, यानी कि ड्यूरेशन ऑफ एक्सरसाइज कितना है? पांच मिनट तक एक्सरसाइज किया, उसको इन सेकेंड्स गुणे सौ, उसको सेकेंड में रखना है तो पांच मिनट गुणे साठ कर देंगे तो सेकेंड आ जाएगा, तो पांच मिनट गुणे साठ गुणे सौ Upon sum of pulse counts during recovery गुणे दो। ठीक है, तो दो गुणे sum of pulse count during recovery ऐसे भी कह सकते हैं। तो दो गुणे पल्स काउंट हम क्या किए हैं, पल्स काउंट वन नब्बे है, टू आपका अस्सी है, फिर थ्री आपका सत्तर है, तो नब्बे प्लस दस, नब्बे प्लस अस्सी प्लस सत्तर, ठीक है। तो हम कैसे कर देंगे, पाँच गुणे साठ यानी पाँच का साठ में जब हम गुणा करेंगे तो duration of exercise in seconds कितना सेकेंड होगा पाँच मिनट में वो आ जाएगा, तो तीन सौ गुणे सौ अपान दो गुणे नब्बे अस्सी सत्तर जोड़ देंगे दो सौ चालीस, तो आ जाएगा आपका तीन सौ गुणे सौ यानी तीस हजार अपान दो गुणे दो सौ चालीस चार सौ अस्सी, और बराबर आपका आ जाएगा बासठ दशमलव पाँच आपका पल्स होगा। पल्स काउंट का कार्डियो रिस्पिरेटरी इंड्योरेंस आपका कितना आया, फिजिकल Fitness, Fitness index बासठ दशमलव पाँच। तो इसके लिए एक इवैल्यूएशन टेबल होता है मूल्यांकन के लिए, जिसमें लिखा होता है कि gender male and female plus excellent fitness क्या होगा, गुड Fitness क्या होगा, एवरेज Fitness क्या होगा, low fitness and poor fitness क्या होगा। तो एक्सलेंट Fitness के लिए मेल के लिए नब्बे एंड फीमेल के लिए छियासी होगा। गुड के लिए, गुड Fitness में मेल के लिए अस्सी से नब्बे, फीमेल के लिए छिहत्तर से छियासी, एवरेज में पैंसठ से उन्यासी दशमलव नौ मेल के लिए इकसठ टू इसी तरह होगा। तो यहाँ पे बासठ दशमलव पाँच आया है, तो ये किस इस टेबल में कहाँ पे एडजस्ट होता है, एवरेज में, एवरेज Fitness में आ रहा है यह पैंसठ से उन्यासी दशमलव नौ में, यानी बासठ दशमलव पाँच क्या है, एवरेज Fitness है। क्या है, एवरेज Fitness है, ठीक है। तो इस प्रकार से Harvard step test का सूत्र का प्रयोग करके निकाला जाता है। तो Harvard step test से दोस्तों कैसे कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं इसको देख लेते हैं। सबसे पहले तो Harvard step test को किसने बनाया, तो उन्नीस सौ तिरालीस में ल्यूसिन ब्रोहा ने बनाया। किस पर प्रयोग किया सबसे पहले, तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका के स्टूडेंट्स पर सबसे पहले प्रयोग किया। यह क्या मापता है, क्या मेजर करता है, तो यह कार्डियो रिस्पिरेटरी इंड्योरेंस या Cardiovascular Fitness यानी कि हृदय फेफड़ों की सहन क्षमता मापता है। इसके बॉक्स की लंबाई कितनी, ऊंचाई कितनी होती है पुरुषों के लिए बीस इंच यानी पचास सेंटीमीटर, महिला के लिए सत्रह इंच पैंतालीस सेंटीमीटर, ठीक है। और इसका पीईआई यानी physical fitness index Harvard step test में निकालने का सूत्र क्या होता है ये पूछ सकता है। तो दोस्तों यही था आपका Harvard step test. Next video में टोटल पल्स रेशियो टेस्ट के बारे में बताऊंगी दोस्तों, और जितने भी टॉपिक्स अभी बचे हुए हैं उन सबको डिटेल में टॉपिक वाइज बताऊंगी। I hope दोस्तों आपको Harvard step test समझ में आया होगा।
दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं आपके लिए डेली बेसिस वीडियोज बना सकूं। एंड दोस्तों, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नेक्स्ट टाइम नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आप पर पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।